एक बार की बात है, एक धूर्ट लोमडी थी जो एक जंगल से गुजर रही थी, उसे बहुत प्यास लग रही थी और वह पीने के लिए कुछ धून रही था, अचानक उसने अंगूर की लताओं से लटके एक लंबे पेड को देखा, लोमडी कूद कूद कर अंगूर तक पहुचने की कोशिश करने लगी, लेकिन वे बहुत उंचे थे, लोमडी बहुत निराश हो गई थी, फिर भी उसने कुछ और कोशिश करने का फैसला किया, उसने एक पल के लिए सोचा, और फिर वह मुस्कुराया, वह अपने पिछले पैरों पर खड़ा हो गया, और जितन संभव हो उतना उंचा कूदना शुरू कर दिया, लेकिन फिर भी अंगूर उसकी पहुच से बहुत अधेक उपर थे, निराशा में लोमडी चिल्लाई, यह अंगूर मेरी पहुच से बहुत अधेक उंचे है, मैं उन्हें प्राप्त नहीं कर सकता, भले ही मैं सो बार कोशि करूं, तब ही, एक बुड़ा उल्लू पेर से नीचे उतरा और लोमडी से कहा, तुम उन्हें अकेला क्यों नहीं छोड़ देते, वे खटे दिखते हैं, आप उन्हें वैसे भी पसंद नहीं करेंगे, लोमडी ने एक पल के लिए सोचा और फिर उसने जवाब दिया, तुम सही हो, बेहतर होगा कि मैं कुछ और पी लूँ, और यह कहकर लोमडी वहाँ से चली गई, उसे कभी भी उन अंगूरों का स्वाद लेने के लिए नहीं मिला, कहानी की शिक्षा लेंगे, कभी, कभी कुछ, कामों को छोड़ना बेहतर होता है जो बहुत मुश्किल होते हैं, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक शेर और सबस्क्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं